वेद कहते हैं कि तीन तत्व होते हैं। एतज्ञेयम नित्यमेवात्म संस्थम नातः परम वेदितव्यम किंचित भोक्ता भोग्यम प्रेरितारंच मत्वा। सर्वम प्रोक्तम त्रिविधम ब्रह्म में तत्श्वेताश्वतरोपनिषद एक बारह। ये मंत्र नारद परिव्राजकोपनिषद में भी है, नौ ग्यारह। अर्थात तीन तत्व होते हैं। फिर वेद कहता है, सर्वाजीवे सर्वसंस्ते बृहंते अस्मिन हंसो भ्राम्यते ब्रह्म चक्रे पृथगात्मान प्रेरितारंच मत्वा। तीन तत्व होते हैं। श्वेताश्वतरोपनिषद एक छ। संयुक्त में तत्क्षरमक्षर च व्यक्ताव्यक्तम भरते विश्वमीश अनीश्चात्मा बध्यते भोक्तृभावात। श्वेताश्वतरोपनिषद एक आठ। ज्ञावजा वीशनीशा बजा का भोक्तृभोग्यार्थ युक्ता अनंतश्चात्मा विश्वरूपो जकर्ता त्रयम यदा बिंदते ब्रह्म में तत्। श्वेताश्वतरोपनिषद एक नौ। और ये सब मंत्र नारद परिव्राजकोपनिषद में भी है, सात पाँच सात छ सात आठ। ये सब वेद मंत्र कह रहे हैं कि तीन तत्व ही तो होते हैं कुल जमा टोटल। एक का नाम ब्रह्म, एक का नाम जीव, एक का नाम माया, बस। ऐसा वेद कह रहा है। और यह भी कह रहा है वेद कि इन तीनों में तीनों अनादि हैं। अर्थात भगवान या ब्रह्म यह भी अनादि है, सदा से है। और जीव हम लोग भी सदा से है और माया यह भी सदा से है।
लेकिन तीनों स्वतंत्र नहीं है, स्वतंत्र एक है ब्रह्म। तमीश्वराणाम परमम महेश्वरम तम देवतानाम परमंच दैवतम। पतिम पतीनाम परमम परस्तात विदाम देवम भुवनेशमीड्यम। श्वेताश्वतरोपनिषद छ सात। इसमें एक जीव है, हम लोग। उसके विषय में वेद कहता है, पादोस विश्वाभूता त्रिपादस्यामृतन दिवी। सब जीव भगवान के अंश हैं। हाँ भगवान हमारे अंशी है, ब्रह्म हमारा अंशी है, हम उसके अंश हैं। लेकिन अस्मान माई सृजते विश्व में तत् तस्मिंश्चान्यो मायया सन्निरुद्ध। श्वेताश्वतरोपनिषद चार नौ। ये जीव सदा से मायाबद्ध है। एक दिन मायाबद्ध हुआ, ऐसा नहीं। और भगवान मायाम तो प्रकृतिम विद्यान माइनम तो महेश्वरम। श्वेताश्वतरोपनिषद चार दस। वो मायाधीश है, माया का अध्यक्ष है। प्रधान पुरुषेश्वर। वह माया का भी अध्यक्ष है और जीव का भी अध्यक्ष है। सकारणम, ये छ सोलह श्वेताश्वतरोपनिषद। सकारणम करणाधिपाधिपा। श्वेताश्वतरोपनिषद छ नौ। यत्र ये न यतो यस्य यस्मै यद्यद यथा यदा स्यादिदम भगवान साक्षात प्रधान पुरुषेश्वर। भागवत दस पचासी चार।
एष वै भगवान साक्षात प्रधान पुरुषेश्वर। सात पंद्रह सत्ताईस भागवत। ये सब प्रमाण कह रहे हैं कि जीव और माया का अध्यक्ष ब्रह्म। इसलिए जीव माया स्वतंत्र नहीं है और ये जीव माया अंश भी नहीं हो सकते। हा? ये तो वेद कह रहा है, भागवत कह रही है, अरे गीता भी कह रही है। ममई बांशो जीवलोके जीवभूत सनातन। ये जीव मेरा अंश है अर्जुन, पंद्रह सात। तो क्यों जी, अगर हम भगवान के अंश हैं तो जैसे समुद्र का आप एक गिलास ले लीजिए पानी तो वैसा ही होगा जैसा पूरे समुद्र का पानी है। खारा खारा। हाँ। तो अगर हम भगवान के अंश हैं तो भगवान का गुण हमारे अंदर होना चाहिए। पर हम तो मायाबद्ध है, दुखी है, अज्ञानी है। और भगवान मायाधीश है, सर्वज्ञ है, आनंदमय है। उल्टा। फिर हम अंश कैसे हैं जी? नंबर दो, भगवान या ब्रह्म नाम की पर्सनैलिटी वो होती है जिसका टुकड़ा न हो सके। नैनम छिंदंत शस्त्राणि नैनम दहति पावक। न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुता। अच्छेद्योयमदाह्योयमक्लेद्यो शोष्येव च नित्य सर्वगतस्थाणुरचलोयम सनातन। गीता दो तेईस, दो चौबीस। भगवान ब्रह्म ऐसा तत्व है जिसको अग्नि जला नहीं सकती, कोई हथियार काम नहीं कर सकता। उसके टुकड़े उकड़े नहीं हो सकते। पूर्ण मद पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमदुच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। बृहदारण्यकोपनिषद पाँच एक एक।
फिर कैसे हम अंश हैं जी? तो शास्त्रों ने बताया कि हम भगवान की शक्ति है, ये तो मानोगे? भूमिरापोऽनलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार में भिन्ना प्रकृतिरष्टधा अपरेयमितस्त्वन्यां प्रकृतिं विद्धि मे पराम। जीवमा भूताम महाबाहो ययेदम धार्यते जगत। सात चार सात पांच गीता। भगवान की दो शक्ति है, एक का नाम परा माने जीव और एक का नाम अपरा अर्थात माया। तो हम लोग पराशक्ति हैं। परा माने उत्कृष्ट, बढ़िया। क्यों? इसलिए कि हम चेतन हैं और माया जड़ है। ठीक है, चेतन होंगे हम, मान लिया हमने, लेकिन अंश कैसे है? तो इसका उत्तर दिया, शक्तित्वेनांशत्वम व्यंजयति। जो किसी की शक्ति होती है वो उसी का अंश होता है, ये नियम है। तो शक्ति होने से हमको वेदों ने भी कहा और गीता ने भी और भागवत ने भी कहा, हम उनके अंश हैं, माने शक्ति है। तो इस प्रकार तीन शक्तियां भगवान की हैं। तीन, आप तो दो बता रहे हैं, एक और है। विष्णु शक्ति परा प्रोक्ता क्षेत्रज्ञाख्या तथा परा, अविद्या कर्म संज्ञान्या तृतीया शक्ति रुच्यते। विष्णु पुराण छह सात इकसठ। एक का नाम पराशक्ति। परा वही तो जीव है ना ना। विष्णु पुराण कहता है पराशक्ति अंतरंगा शक्ति है और ये जीव शक्ति क्षेत्रज्ञ है। गीता ने जीव शक्ति को परा शब्द बोल दिया और विष्णु पुराण कहता है नहीं नहीं, ये परा नहीं है, ये तो क्षेत्रज्ञ है। इस शरीर रूपी क्षेत्र में रहती है जीवात्मा और पराशक्ति भगवान के पास रहती है। वो बड़ी प्राइवेट पावर है भगवान की, इतनी प्राइवेट है कि सारा काम उसी से भगवान करते हैं और आनंद में रहते हैं।
हम लोग उसी पराशक्ति से रहित है, इसलिए छोटी सी फैमिली में भी टेंशन में रहते हैं। भगवान के अनंत पुत्र, अनंत ब्रह्मांड और सबके भीतर बैठकर एक भगवान, एको देव सर्वभूतेषु गूढ़ सर्वव्यापी सर्वभूतांतरात्मा, छ ग्यारह। और वो अशांत नहीं होता कभी। सब बच्चे आवारा 99.9 परसेंट। हम सब लोग आवारा ही तो हैं, अपने बाप को भूले हुए अपने को शरीर मानकर शरीर वालों से प्यार कर रहे हैं, इस तुच्छ और जड़ माया में दिव्यानंद ढूंढ रहे हैं। इस संसार को देखकर, इस संसार के शब्द सुनकर, इस संसार के वस्तुओं को खाकर, इस संसार का माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति के शरीर का आलिंगन कर आनंद ढूंढ रहे भूल गए हम आत्मा है, भगवान की शक्ति है, दिव्य है।